हेलो फ्रेंड्स, आपका हमारे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं gobhi ke kofte ki sabji. तो हमने फूल gobhi ke kofte ki sabji बनाई है। इस तरह से आपने घर पे बना ली तो आप होटल और हलवाई के हाथ का खाना ही भूल जाएँगे। आप घर पे इस तरह से कोफ्ते की सब्जी बनाएँगी। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमारे कोफ्ते की सब्जी कितनी सॉफ्ट और स्पॉन्जी बनके तैयार हुई है। इतनी टेस्टी सब्ज़ी आप घर पे भी बना सकते हैं। तो पूरा वीडियो वॉच कीजिए। तो इसके लिए मैंने फूल गोभी ली है, ये कम से कम 200 ग्राम के लगभग है। तो इसको मैंने कद्दूकस कर लिया है इस तरह से मोटे ग्रेटर से। तो देखिए फ्रेंड्स, अगर इसमें थोड़ा अगर गोभी में पानी हो तो इसे हथेली से थोड़ा दबा के पानी निकाल लीजिए। और इस गोभी में बिल्कुल भी थोड़ा पानी नहीं था तो मैंने एक बाउल में इसको इस तरह से डाल लिया है। हरी मिर्च डाली है, प्याज डाला है एक मीडियम साइज़ का, और आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, और इसमें आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे। और इसको मैंने ये अजवाइन ली थी, इसको हाथों से क्रश करके इसमें डाल दी है। चुटकी भर हींग डाली है, इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। और पिसा हुआ जीरा है, आधी छोटी चम्मच ली है। और इसमें हमने थोड़ी सी चुटकी भर ही बेकिंग पाउडर डाला है, इससे हमारे जो कोफ्ते हैं वो स्पॉन्जी बनेंगे। कसूरी मेथी और चिल्ली फ्लेक्स, थोड़ा चिल्ली फ्लेक्स डाला है। अब इसमें बाइंडिंग के लिए हमने दो तीन चम्मच के लगभग इसमें बेसन डालेंगे, इससे इसी के कोफ्ते हैं वो बहुत सुंदर बनेंगे। तो इसमें मैंने दो तीन चम्मच ही बेसन डाला है, ज़्यादा नहीं डालना है। और एक नींबू का रस डालेंगे। एक नींबू का रस से हमारे जो कोफ्ते हैं वो ऊपर से एकदम खस्ता एक बनेंगे करारे से। और लास्ट में इसमें हम डालेंगे आधी छोटी चम्मच नमक, लास्ट में ही नमक डालना है। और फिर जल्दी जल्दी हमें इस तरह से कोफ्ते बनाने हैं, नहीं तो ये थोड़ा गोल पतला हो जाएगा नमक से, क्योंकि नमक भी पानी छोड़ता है। और इस तरह से मैंने गोल गोल कोफ्ते बना लिए हैं। ये देखिए इस तरह से नींबू के आकार के एक एक बना के हमने सारे कोफ्ते बना के तैयार कर लिए हैं। अब हमने कढ़ाई में ऑयल गर्म होने के लिए छोड़ दिया है और ये थोड़ा गर्म हो गया है, तब इसमें हम कोफ्ते को फ्राई करेंगे। और ये कोफ्ते डालने के बाद गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे और इसे सिकाई करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, ये थोड़े से करारे हो गए हैं, लेकिन टेस्ट में कोई भी फ़र्क नहीं आएगा। तो ये देखिए हमारे जो एक जो gobhi ke kofte बनाए थे, ये कोफ्ते बनके तैयार हो गए हैं। इसे हम बाहर निकाल लेंगे और इस तरह से हमने सारे कोफ्ते निकाल के रख लिए हैं। अब इसके लिए मसाला बनाएँगे। एक हरी मिर्च, एक चम्मच साबुत सौंफ और एक चम्मच साबुत धनिया लेके इनको पीस लेंगे दरदरा सा। और ये देखिए कोफ्ते कितने स्पॉन्जी बने हैं। और ये कढ़ाई थी, इसमें जो भी एक्स्ट्रा तेल था वो हमने निकाल लिया है। इसमें लगभग दो चम्मच के लगभग हमने इसमें ऑयल रखा था। और आधी छोटी चम्मच जीरा डालने के बाद, चटकने के बाद हमने दो मीडियम साइज़ के प्याज को इस तरह से छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। और सबसे पहले वही डाल लेंगे और इसे ब्राउन होने तक सिकाई और ये देखिए प्याज एकदम ब्राउन हो चुके हैं। तो हमने जो हरी मिर्च वाला मसाला बनाया था वो डालेंगे सबसे पहले। तो वो इनको डाल के इनकी सिकाई करेंगे। अब मसाला डालेंगे तो आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, स्वाद अनुसार नमक और एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और इनको मिक्स करेंगे। ये देखिए अच्छे से मिक्स हो चुका है सारे के सारे मसाले। अब इसमें हम डालेंगे एक चम्मच बेसन। तो इससे क्या है, जो हमारी ग्रेवी है वो इतनी अच्छी बनेगी। और इसे थोड़ी सी टेस्टी बनाने के लिए इसमें मैंने दो चम्मच चीनी डाली है। आपको अगर थोड़ा मीठा पसंद नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन आप डाल के ज़रूर देखना, बहुत अच्छी सब्ज़ी बनेगी। और इस, ये मैंने दो मीडियम साइज़ टमाटर को पीस के एकदम प्योरी बना ली थी, वो इसमें डालेंगे सबसे पहले और मिक्स करेंगे दो तीन मिनट के लिए। फिर इसमें आधी छोटी चम्मच भुना हुआ जीरा और आधी छोटी चम्मच चिल्ली फ्लेक्स डाल के और इनको मिक्स करेंगे। और इसमें लास्ट में डालेंगे हाँ अमचूर पाउडर, क्योंकि हमने इसमें थोड़ी चीनी डाली थी तो इसमें हमने अमचूर डाला है और थोड़ा सा हमने पानी डाल के और इनको ग्रेवी को सिकाई करेंगे। और ये देखिए कढ़ाई ने तेल छोड़ दिया है तो अभी लास्ट में इसमें डालेंगे गरम मसाला। तो हमने इसमें गरम मसाला डाल के और इसको कम से कम पाँच सात मिनट के लिए तैयार होने के लिए छोड़ दिया है। गैस का फ्लेम मीडियम में रखेंगे और ये देखिए हमारी ये ग्रेवी कोफ्ते की बनके तैयार हो गई है और इसमें थोड़ी सी कसूरी मेथी को इस तरह से हाथों से क्रश करके डाल देंगे। आप इसमें कच्चा धनिया भी डाल सकते हैं। और ये देखिए कढ़ाई ने अच्छे से तेल छोड़ दिया है। तब इसमें हम जो गोभी के कोफ्ते बनाए थे वो इसमें डालेंगे और इन्हें मिक्स करेंगे और गैस का गैस को हम ऑफ़ कर देंगे। और ये देखिए ये gobhi ke kofte कितने शानदार बनके तैयार हुए हैं फ्रेंड्स। आप भी इस तरह से घर पे ज़रूर ट्राई करके देखना। ये इतनी टेस्टी सब्ज़ी, इतनी इजी सब्ज़ी है। और हमें
हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि आपकी भी यहाँ फूल gobhi ke kofte ki sabji कैसी बनी है। और फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर कमेंट करना। जो हमारे चैनल पर नए नए हैं, जो अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो प्लीज़ प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और आपको हमारी अच्छी अच्छी वीडियो देखने को मिलेगी friends. Thank you, bye bye.